आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question में क्या दिया देखिए, the compound of zinc, cadmium, mercury are usually white and the dark blue precipitate is formed when sodium hydroxide is added to copper sulphate. हमें बताना है कि ये दोनों जो है ये आपका सही स्टेटमेंट है या नहीं है, ठीक है। ये हमें सही इसको बेसिकली आपको प्रूफ करना है। तो देखो ये हमें क्या बोला है कि इसका जो कोई भी अगर कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स होता है हमारे पास जो कलर शो करता है तो उसके अपना जो होगा कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स, ठीक है, कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स। तो ये कलर शो क्यों करता है? इसमें TRANSITION होती है, हमें पता है कि हमें इसमें TRANSITION होती है, कौन से कौन से, या तो इसमें डीडी TRANSITION होती है और या तो इसमें क्या होता है हमारा चार्ज ट्रांसफर TRANSITION होता है और क्या होता है हमारा चार्ज ट्रांसफर होता है। डीडी TRANSITION होने के लिए क्या चाहिए, चलो चार्ज ट्रांसफर तो हायर लेवल पे चला जाएगा, हम डीडी TRANSITION ही इसमें हो की बात करती है। तो देखो डीडी TRANSITION कब होती है, डीडी TRANSITION के लिए आपके डी ऑर्बिटल जो है वो आपका क्या होना चाहिए, फुल नहीं होना चाहिए, यानी कि डी टेन कॉन्फ़िगरेशन नहीं आना चाहिए। इसलिए बहुत ही ज़्यादा स्टेबल होता है, जिसके वजह से यहाँ पे डीडी TRANSITION नहीं होती है। इसमें आपका कैसा कॉन्फ़िगरेशन होना चाहिए, आपका डी सिक्स, डी सेवन, मतलब कि आपका जो है वो आपका पार्शियली, पार्शियली को मतलब क्या बोलते हैं, क्वार्टरली फील्ड होना चाहिए बेसिकली। तो उस केस में जो हमारा इलेक्ट्रॉन इजीली डी ऑर्बिट, एक डी ऑर्बिटल से दूसरे डी ऑर्बिटल में जाके जा सकता है और वहां से वापस TRANSITION कर सकता है, ठीक है, मतलब फर्स्ट से सेकंड में TRANSITION हो सकती है। तो डीडी TRANSITION हमारा होना इंपॉर्टेंट है। अगर डीडी TRANSITION होती है तो कंपाउंड कुछ ना कुछ कलर शो करता है, ठीक है। लेकिन हमारे क्या बोला गया, compound of zinc, cadmium and mercury are usually white, मतलब इनका कंपाउंड white क्यों होता है? देखो जिंक एंड हम लिख लेते हैं यहाँ पे कैडमियम एंड मर्क्यूरी, इसकी अगर आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखो, मतलब हम अगर लिखे इसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, तो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी, देखो जिंक की तो हमें पता है कि कितनी होती है, three D ten four S two. Cadmium की कितनी होती है अपने पास, कैडमियम की होती है four D ten five S two. Then हमारे पास क्या आया, मर्क्यूरी। मर्क्यूरी का कितना होता है आपका, अगर आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखे तो five D ten six S two. देखो मोस्टली कंपाउंड में जो है यहाँ पे आपका क्या होता है कि जिंक, ठीक है, प्लस टू में पाया जाता है, कैडमियम के जो कंपाउंड होते हैं वो प्लस टू में होते हैं, मर्क्यूरी भी हमारे प्लस टू में होते हैं। तो इन सभी में आप देखोगे तो आपको क्या दिखेगा कि अगर प्लस टू में देखे तो चलो इसका हम ये हटा देते हैं यहाँ से कि अगर हम इसका प्लस टू में देखें तो जिंक किस में होता है, देखो टू में है, प्लस टू है यानी कि एस टू है ना, तो ये तो हट जाएगा, यहाँ पे हमारा कितना आ जाएगा थ्री डी टेन, यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास फोर डी टेन और हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा फाइव डी टेन। तो देखो हमने क्या बोला था, डी डी TRANSITION होने के लिए अगर आपका डी यहाँ पे क्या होती है पूरा फुल है, देख रहे हो यहाँ पे डी ऑर्बिटल फुल है। फुल होने की वजह से यहाँ पे क्या होता है कि TRINSITION नहीं होता है, यहाँ पे TRINSITION डीडी TRINSITION नहीं होता है। डीडी TRINSITION यानी कि डीडी TRINSITION क्या होता है हमारे पास यहाँ पे नहीं होता है, जिसकी वजह से हमारा क्या होता है कि इनके जो कंपाउंड होते हैं वो white पाए जाते हैं, white होते हैं, ठीक है। तो ये इसका हमारा रीजन है। सेकेंड वाले में क्या बोला देखो कि a dark blue precipitate is formed when sodium hydroxide solution is added to copper sulphate. देखो सेकंड वाले में हमारा क्या होता है कि आप जब सोडियम हाइड्रोक्साइड है ना, तो हम उसको क्या करते हैं कॉपर सल्फेट के साथ जब हमें बोला गया है कि जब हम उसको ट्रीट करें तो हमारा एक डार्क ब्लू कलर मिलता है। तो देखो इसको आपको रिएक्शन से समझना पड़ेगा, है कि नहीं। तो हमारा क्या आ जाएगा, देखो अगर हम कॉपर सल्फेट प्लस क्या हो जाएगा टू NaOH ऐसा आ जाएगा, ये आपको क्या दे देगा कॉपर ओ एच टू यानी कि कॉपर हाइड्रोक्साइड देन प्लस हमारा सोडियम सल्फेट, तो N A two S O four, तो ये दे देगा। तो इसमें क्या होता है कि ये जो इसमें जो आपका आता है कॉपर सल्फेट का, जो ये होगा आपका कॉपर हाइड्रोक्साइड का, इसमें क्या होता है ये हमारा precipitate आता है, ये जो हमारा precipitate बनता है, ठीक है। और कौन सा कलर का precipitate बनता है, ब्लू precipitate हमें मिलता है, ब्लू पीपीटी हमें ये देता है। और ब्लू पीपीटी देता है, इसका मतलब क्या होता है, और फिर आप क्या करो अगर इसको फर्दर हीट कर दो यहाँ से, अगर इसको हीट कर दो तो हीट करने के बाद हमारा ये कॉपर ऑक्साइड प्लस एच टू ओ देता है, जो कि हमारा ब्लैक कलर का होता है ये कॉपर ऑक्साइड, जिसकी वजह से क्या होती है ब्लू से जो इसकी ब्लैक की कलर है वो थोड़ी कम हो जाती है, मतलब इसकी क्या होती है कि कलर जो है डार्क हो जाती है, मतलब हीट करने पे, ठीक है। तो ये हमारा इसका पूरा प्रोसीजर होता है कि ये हमारा ब्लू से हो जाता है, इसका मतलब ये भी स्टेटमेंट सही है। तो ये दोनों स्टेटमेंट हमारा क्या हो गया, करेक्ट है, और जिसके रीजन भी हमने यहाँ पे बता दिए है। तो मुझे चार ही चीजें यहाँ तक अच्छा आपको समझ में आई होगी। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।